तो चलिए दोस्तों constitutional morality term को समझे की कोशिश करता है, सबसे पहले शब्द को पकड़ो, constitution ये तो एक document एक समविधान होता है, दूसरा पकड़ो morality ये value system, moral values पर काम करता है, दोनों को मिला देंगे तो constitutional morality बन जाएगा, मगर इसका मतलब क्या है, ऐसे समझ में नहीं आएगा, पहल हमारा जो समविधान है, वो हमें individual interest को भी बचाता है हमारे, और collective interest को भी बचाता है, तो अगर हमारी judiciary इस decision को देखेगी, क्या ये अनेथिकले दूसरे समाज में शादी करना, वो देखेगी नहीं है, क्यों क्योंकि वो reasoning लगाएगी उसमें, वो अपनी rationality को लगाएगी, त अब एक example आप लोग comment में दो,